कि असलाम लेकूं आज आपको 15000 वाली पॉलिसी के बारे में होता हूंगो यह 15000 क्या है यह एक प्लैन है, इसमें आपको साल के परिख पर को PAY करने होते हैं 20 सा로 कर पको 10 TC5 पर बंद नाक कर पको 15 thou παतना लॉप में इस पालाख इस जो बैकर फिक्सoter नहीं ये जादे भी होसकती ये इसके लावा अगर आपकी पॉलिसी को तीन साल हो जाते हैं और अगर आपको लोन की जरूर पड़ जाए तो आप 80% लोन भी ले सकते हैं लोन की अमाउंट पर मिलता है जो आपने अमाउंट जमा करवाई होती है अब 4 इंदिन पर 3 साल में आपने जमा करवाई 45,000 रुपे 15,000 रुपे के साफ़ से 15, 30, 45 रुपे तो आपको इस अमाउंट का 80% मिल जाएगा यानि आपको तकरीबं जो है 38,000 रुपे करीब अमाउंट मिल जाएगी इसके लावा इस्टेट टाइफ एक चुकी है तो यह आपको तहाफुद रिफराइम करती है तो इसमें क्या है तहाफुद में अगर खुदाना खास्ता दुराने पहले से देथ हो जाती है नेशनल तो आपकी फैमिली को 3 रुप पे दी जाते हैं और अगर खुदाना खास्ता एक्सेंट की देथ होती है तो उस सुरत में 6 लाव रुपे दी जाते है और अगर पॉलिसी जो है FIB वाली करवाईए तो इसमें पीस साल तक पीशन की मत में आपकी फैमिली को सलाना या मर्णी पे की जाते हैं यह डिपेंड करती है फॉलिसी एजवाइस आपकी जित्ति एज होगी उसी के साफ से आप से पैसे लिए जाते हैं अब यह 15,000 और भी फिक्स नहीं है 15,000 और भी हो सकते हैं 16 भी हो सकते हैं 17 आपका नाइसी बना होना चाहिए और मैक्सिमम जो है 55 तक होगा तो ज्यादा अच्छा बेनिफट्स आपको में जाएगा अधर्वाइस इस्टी पे भी पॉलिसी हो जाती है तो इसके अलावा आप अगर पॉलिसी करवाना चाहें तो मेरा जो आफिस है मैं इस शारे फैसल पर है मैं फरान रोटल के पास आप वहां पर आ सकते हैं और वहां पर मुझे कॉंटेक्ट करें तो आपको पूरा प्लैन समझा दे जाएगा उसके बाद शारे फैसल पर ही है हम आपको वहां लेकी जाएंगे हम लोग फॉर्म अगेरा फीद करवा के आपके हास से पैमिन जामा करवाएंगे जौन में और आपको उसी राएंप में रिसीब भी दे देएगी रिसीब के एक से दिएड़ हपते बाद आपको इस्टेट की फाइल में प्रोवाइड कर दी इसके बात अगर आप चाहें तो इस्टेट ट्राइब के बारे में कहीं से पूरे पाकिस्तान से आप वेरिफिकेशन कर सकते हैं तो अच्छी चीज़ है सेविंग के हमाले से तो अगर आप करवाना चाहें तो मुझसे राप्टा कर सकते हैं मेरा नबर आपको पर आरहा उन्यक्तान एफिकेशन कर दोची है तो क्या कर चे-ई talking